नमस्कार मैं हूँ आपके साथ जोती का नौचे और आप देख रहे हैं वो इस उप्रतिग्या आएरो कटे हैं खबर की ओर हर्याना नंबर की रजिस्टर्ट स्कूल बसे बिना टैक्स के राजिस्थान में संचालित स्कूलों में दौरती परिवहन विभाग की सहमती से हर्याना राज्ये के परिवहन विभाग में रजिस्टर्ट स्कूल बसे बिना टैक्स के राजिस्थान में संचालित स्कूलों में बच्चों को लाने में ले जाने के लिए सड़कों पर दौर लगा रही है अलवर जिले के 33 छेतर में संचालित MLP World School 13 अधिकतर बसे हर्याना राज्ये से रजिस्टर्ट है जिन में से कई बसों का तो हर्याना राज्ये का भी टैक्स खत्म हो चुका है लेकिन बसे बिना टैक्स भुगतान किये हर्याना की तो बात छोड़ो राजिस्थान में बिना अनुमती के सडकों पर दौर लगाती है इसे परिवहन विभाग की खामोशी कहें या परिवहन विभाग की सहमती जिन पर परिवहन विभाग द्वारा आज तक कारेवाही नहीं हुई क्या परिवहन विभाग ने हर्याना से रजिस्टर्ड सभी स्कूल बसों को स्वतंतरता प्रदान कर दी कि आप जब चाहे तब बिना टैक्स के राजिस्थान में संचालित स्कूलों में अपनी बसों को दोड़ा सकते वे भी बिना अनुमती के MLP World School के साथ साथ बिवाडी के करमपूर छेतर में संचालित सूरज स्कूल में भी ऐसा ही कारनामा देखने को मिला है सूरज स्कूल में भी कई हर्याना नंबर की रजिस्टर्ड बसे राजिस्थान में बिना टैक्स के संचालित हो रही है इसके अलावा भी बिवाडी छेतर में कई ऐसे स्कूल है जिनके पास हर्याना नंबर की रजिस्टर्ड बसे हैं और बिना टैक्स के स्कूलों में संचालित हो रही है वहीं दूसरी और अलवर भी बिवाडी में का हाईवे ओवरलोड तूडी के ट्रकों की लगातार तादाद बढ़ रही है इससे आए दिन हादसे हो रहे हैं आखिर इन हादसों की जिम्मेदारी कौन लेगा देखिए एक रिपोर्ट मैं हर्याना राज्य से रजिस्टर्डी स्कूल बसे राजस्थान के जो सिक्षन संस्थान है तीजारा टपुगड़ा और भीवाडी चेत्र में काफी वर्सों से संचालित हो रही है उसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे विवाडी जिलापरी राज्य से लगता हुआ तो इस बात की संब्हम रहती है कि हर्याना राज्य में पंजीकरत वाहन या लगातार उनका वागमन बना रहे या वो आके जाते रहे जहां तक स्कूली वाहनों की बाते तो अगर वार्वाहिनी के बिना समचाली थो रहे हैं या उनके द्वारा पर्मिट नहीं लिया हुगा है राजस्तान राजसे तो हमारी जो प्लाइंग है या जिलापर नदिकारी वाहनी है दूसरा सवाल में यह है कि अलवर से भीवाड़ी मेगा हाइवे की उपर जो ओवर्लोड जो तूड़ी के ट्रक है वो लगातार उनकी संख्या बढ़ती जा रही है उसके लेकर कारवाई क्या रही आपके देहिं परिमेहंं पर देखिए जो भी वाहनों की चेखि़िग्ग होती है तो उसमें सभी चीज़ों पे जो भी मोटलवान अधिने उसे कवर होते हैं उस सभी अपराधों के कारिक्ष ओने कर चालार बनाया जाते हैं तीने ज़ने बिदा कि हमारी 11 फ्लाइंग इसका पर लगातार प्रवर्टन कारवाई करती है एक भी दून ऐसा भी होता कि प्रवर्टन कारवाई पिगना की जाए और उवरलोड जो भी वहां जनके आप बात कर रहे हैं उन पर भी विभाग या कारवाई समय समय करता आया है और फिर भी यदि कोई विशेश बात है तो मैं इसको देखा करके जगाए ऐसी खबर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहे हैं वो इजो प्रतिग्या